जैहें सातियों, बेलकम टू सेल्प स्टेडी किलासे इस विस सुमिझें यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज का वीडियो स्टार्ड हो चुका है तो सभी लोग लाइब आ जाएं और सभी को वीडियो को सेर भी करना है तो सबसे पहले तो आपको वीडियो को लाइक करना है फिर वीडियो को सेर भी करना है तो स्टार्ड होने बाला है दोस्तो आज का यह वीडियो और जो भी अवी तक टेलिग्राम ग्रूप से नहीं जुड़े हैं वो टेलिग्राम ग्रूप से जुड़ने के लिए आपको टेल पर चर्चा करेंगे तो आपका जो पहला प्रश्न है मद्द प्रदेश के किस राष्टी उध्यान को सबसे पहले प्रोजेक्ट टाइगर में सामिल किया गया तब आपको बताना है चार विकल्प हैं सबी लोग बताएंगे कौन सा वो आपका टाइगर उध्यान है जिसे सबसे पहले जो है प्रोजेक्ट टाइगर में सामिल किया गया है तो सबी लोग बताएंगे क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर सबी लोगों को आंसर बताना है फटा फट से तो आपका पहला विकल्प है काना किसली बांदाओ गड़ सत्पुड़ा या फिर पैच तो सबी लोग आंसर बता रहे हैं कि जो काना किसली है यह आपका बिलको राइट आंसर हो जाएगा काना किसली जो है इसे सबसे पहले टाइगर रिजर्ब के रूप में घोसित किया गया जो कि कहां पर है मंडला में है यह चीज भी आपको याद रख लेना है और बारा सिंगा प्राणी के लिए सेलक्षन के लिए इसके लिए जाना जाता है ब्रेडरी पर जाती का ठीक है अ तो आपका दूसरा कोस्चन है आपको बताना है मद्यप्रदेश के किस जिले में माधव राश्टी उद्यान है तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा चार विकल्प हैं पहला है आपका स्योपुरी है ना दूसरा है आपका मंडला होसंगाबाद या फिर पन्ना तो स्योपुरी है यहाँ पर तात्या टोपे को भासी भी दी गई ती एक क्वेस्चन भी कई बार पूँचा गया है और स्योपुरी जो है मद्यप्रदेश के माधव राश्टी उद्यान के लिए जाना जाता है सभी कुयाद रखना है अंगला क्वेस्चन आपके स्क्रीन पर ह खाद स्रंकला का अभिप्राय है इन में से किसके द्वारा उर्जा अंतरन होता है हमें बताना है खाद स्रंकला का क्या अभिप्राय है और इन में से किसके द्वारा उर्जा अंतरन होता है जल्दी से बताएंगे नई यह जो है आपको बताना है जल्दी से बताना है चार बेकल्फ हैं सबी लोग बताएंगे भूगर्ब से धरातल की और उर्जा अंत्रन होता है निम्नाक छांस से उच्छांस की और होता है एक जीवों से दूसरे जीवों को या इनमें से कोई नहीं तब आपका प्रस्ण तीन का जो उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बिल्कुल साही बताया है कि एक जीवों से दूसरे जीवों को क्या होता है है ना उत्तर आपका हो जाएगा सा नम्मर सा नम्मर आपका बिल्कुल साही है ठीक है सा अंगला क्वेस्चिन देख लेंगे परियावरण का अजयो अभयब है या फिर अजयो घटक है तो वो कौन सा है परियावरण का अजयो घटक बताना है सबी लोग बताएंगे परियावरण का अजयो घटक कौन सा होता है तब आपका राइट अंसर क्या होगा बंसपती, जानबर, वायू या इन में से कोई नहीं तो चार बिकल्प हैं, चार में से एक का चेन करना है, परियावरण का अजेव घटक बताना है यानि कि बायू, बायू आपका बिलकुर शाही है, ठीक है, सी नम्मर आपका बिलकुर शाही हो जाएगा अंगला कोस्चन देखो सोर उर्जा का सबसे बड़ा योगी करना कौन है, सोर उर्जा का सबसे बड़ा योगी करना बताना है हरे पौदे हैं जानबर हैं बायू है या फिर इनमें से कोई नहीं तो स्वर उर्जा का हमें बताना है है ना सबसे बड़ा जो योगी करना माना जाता है वो कोन माना जाता है वो स्वर उर्जा के सबसे बड़े योगी करण माने जाते हैं ये नमर आपका सही हो जाएगा और इन्हें जो कहा जाता है वो कहा जाता है उत्पादक क्या कहा जाता है हरे पोदे को प्रकास संसलेशन की किरिया द्वारा ये क्या बनाते हैं अपना भोजन स्वयम बनाते हैं और ये स्वर उर्जा के सबसे बड़े योगी करन माने जाते हैं तब अंगला क्वेस्चिन है भारत में बन अनुसंधान संस्थान कहां पर है तो चार बिकल्प में आपके सामने देहरादून भोपाल जबलपूर या इनमे से कोई नहीं तो बन अनुसंधान संस्थान बताना है चार बिकल्पों में से सभी लोग एक आंसर बताएंगे भारत में बन अनुसंधान संस्थान कहां पर है तो क्या हो जाएगा आपका उत्तर जद्दी से लखें कमेंट में और आप सभी ने जो उत्तर बताया है कि भारत में जो बन अनुसंधान संस्थान है वो कहां पर है देहरा दून में ठीक है और एक मद्द्रदेश में जो बन अनुसंदान संस्थान फे इसी की जो साका है वो जवलपुर में है भोपाल में बन प्रबंधन है ना बन प्रबंधन संस्थान है बन प्रबंधन संस्थान ये भोपाल में है तो ये चीज भी आपको याद रखनी है ठीक है अंगला क्वेस्चन देख लेंगे अंगला क्वेस्चन है अपना निम्ण में से कौन सा अपगटन योग है तो अपगटन योग बताना है कौन सा है सबी को पता है कि जो अपगटक होते हैं वो क्या होते हैं प्रत्वी के मैतर अगर आप से पूचा जाए कि प्रत्वी बिकल्प नमर जो B है आपका चमडे की बेल्ट चमडे की बेल्ट आपका बिलकुल राइटन्स रोगा चमडे की बेल्ट अप घटन योग है B नमर बिलकुल सही होगा लोहे की कील A नहीं है पिलास्टिक भी नहीं है तो B नमर आपका बिलकुल सही होगा राष्टिय बानसपत बताना है कोलकाता में है बैंगलूर में है लखनव में है या इन में से कोई नहीं तो चार विकल्प और हमें चेहन करना है A B C D राश्टी बानस्पतिक उध्यान कहां परिस्ते थे ये चीज बतानी है सबी लोग आंसर बताएंगे प्रश्निक रमांग है अपना आठ और अप नेक्ट किलास होगी बालवेकास का जो ओल्ड पेपर है 2011 का उसको सौल्व करवाएंगे आपको ठीक है तो बालवेकास का नेक्ट आपका पेपर होने वाला है 2011 का उसको सौल्व हम करवाएंगे तब आपका जो राइट आंसर होगा वो कहां पर है लखनव लखनव यानि की जो बिकल्प नम्मर बी है राश्टी औस्दी अनुसंदान संस्थान भी लखनव में है उत्तर प्रदेश की राजधानी भी लखनव है ठीक है अब सभी को पताना है कि आलू अनुसंदान संस्थान कहां पर है तो आपका यहां पर तो उत्तर बानसपतिक जो अध्यान है वो कूनोदवारा या इन में से कोई नहीं, तो आपका right answer क्या हो जाएगा? आपको बताना है प्रशन किरमांक आठ है, और 8 का जो आपका right answer हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा? मिरदा अपरदन रोका जा सकता है, तो किसके द्वारा रोका जा सकता है? सबी लोग आंसर बताएंगे प्रश्ण किरमांक 8 का तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा मिर्दा आपरदन रोका जा सकता है तो बन रोपन द्वारा रोका जा सकता है आ नम्मर इसका सही हो जाएगा ठीक है जिनका जो बो है क्या है जिनकी धारना बनी है कि उपरयोक्त जहां दोनों आता है वो सही होता है तो ये बिलकुल भी धारना अपनी निकाल लें इसलिए मैंने इस बिकल्प को यहां पर दोनों दिया है और उत्तर बन रूपन एक दिया है कि दोनों हमेशा नहीं होता उपरयोक्त सभी जो गास रहती ह या ब्रक्च रहते हैं वो मिर्दा को जकड़ी रहते हैं तब अंगला क्वेस्चन हमें बताना है चिप को आंदोलन मूल रूप से किसके बिरुद्ध था तब सभी बताएंगे जल प्रिदूसन या फिर ध्वनी प्रिदूसन या दोनो या बन कटाई के तो आपका प्रश्नि प्रिदूसन ध्वनी प्रिदूसन दोनो या फिर बन कटाई तो चिप को आंदोलन उत्त्राखंड से संबन्देत हैं सुन्दलाल बहुगुड़ा इस संबन्देत हैं लेकिन मूल रूप से किसके बिरुद्ध था तब आपको पता होनी चाहिए और आपका जो राइट आंस जो बिवस्तित की सब्द की जो बिवस्तित परिभासा दी है वो हैकल महुदय ने दी है है ना तो आपको बताना है कि पारस्तितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं रासायनिक चक्र जयो भू रासायनिक चक्र भू बैग्यानिक चक्र या फिर भू रासायनि चक्र तो प्रश्निक्रमांग 10 है और 10 का उतर हमें A, B, C, D के माध्यम से बताना है तब आपका राइट आंसर क्या होगा पारिस्तितिक तंत्र में तत्वों की चक्रन को क्या कहा जाता है तब आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विकल्प नम्मर B, B यानि क जेव भूर आसायनिक चक्र आपका सही होगा B नम्मर जिन्हों ने बताया है उनका अंसर B नम्मर बिलकुल सही होगा B नम्मर ठीक है जेव भूर आसायनिक चक्र को कहा जाता है तब अंगला क्वेस्चन आपकी स्क्रीन पर है दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रांती चेतर क्या कहलाता है दो भिन्ने समुदायों के बीच का संक्रांती जो चेतर है वो क्या कहलाता है एको टाइप एकेड एको इस्पियर या फिर एको टोन तो प्रशने किरमांग हमारे सामने ग्यारा है और ग्यारा का उत्र हमें बताना है कि दो भिन्ने समुदायों के बीच का जो संक्रान्ती काल कह जात, संक्रान्ती छेत्र है, वो जल्दी से बताएंगे, दो भिन्न समुदायों के बीच संक्रान्ती छेत्र कहलाता है, तो क्या कहलाता है, तब अधिकांस लोगों ने जो उत्तर बताया है, वो बताया है, एकोटोन, एकोटोन यानि कि जो बिकल्प नम आते हैं तो क्या आते हैं स्वापोसी जीओ के अंतरगत हमें बतानी हैं चार बिकल्प हमारे सामने मौजूद है मानाव हरे पौदे खरगोस या फिर सेर तो आपका राइट आंसर बताना है स्वापोसी जीओ के अंतरगत आते हैं तो कौन आते हैं प्रश्निक्रमांग 12 और 12 क आंसर सभी बताएंगे तो आपका राइट आंसर क्या होगा स्वपोसी जीओ के अंतरगत आते हैं कौन आते हैं तब अधिकांस लोगों ने बिलकुल आंसर सही बताया है कि जो होते हैं हरे पोधे, हरे पोधे यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका B है वो स्वपोसी जीओ के अंतरगत आते हैं और B नम्मर बिलकुल करेक्ट आंसर हो जाए फल को खाता है, फूल को खाता है पत्ती को या फिर तना को खाता है तब आंसर क्या होगा प्रस्निक्रमांग 13 का टिड़ा पोधे के किस भाग को खाता है खाता है बताना का आंसर हमें बताना है और 13 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा पत्ती यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका सा है वो बिलकुल सही होगा ठीके, टिड़ा पोधे के किस भाग को खाता है तो पत्ती को खाता है, पत्ती अंगला कोस्चन देख लो अंगला कोस्चन है जलिये परीतंतर का अजयवेक घटक कोंसा है जलिये परीतंतर का हमें बताना है प्रस्निक्रमांग 14 का अजयवेक घटक कोंसा माना जाएगा प्रस्निक्रमांग 14 मेरे भी मोबाइल चल रहा है मेरे में मोबाइल में सभी के कमेंट देख रहा हूं लेकिन ऐसा तो कहीं नहीं लग रहा कि कहीं बफरिंग हो रही है तो जलिये परितंत्र का अजयबे का घटक कौनसा है हाइडरिया है कमल है पिस्टिया है या प्रकास उर्जा है तब आपका राइट आंसर क्या होगा प्रश्निक्रमांग 14 का तो जलिये परितंत्र का जो अजयबे के घटक है वो कौनसा है तब आपका प्रकास उर्जा प्रकास उर्जा यानि कि जो बिकल्प नमर आपका B है वो बिल्कुर सही हो जाएगा ठीक है प्रकास उर्जा आपका सही होगा ठीक है डी नमर आपका सही होगा पता नहीं क्यों आप लोगों की मोबाईल में बफरिंग हो रही है लेकिन अंगला क्वेश्चन देखती है योगेक लबड इबम अमल पारस्तित की तंत्र के किस घटक से सम्बंदेत है उत्पादक से सम्बंदेत है जैविक से सम्बंदेत है निर्माणक से सम्बंदेत है या फिर अजैविक से सम्बंदेत है योगेक लबड इबम अमल पारस्तित की तंत्र के किस घटक से सम्बंदेत है चार विकल्प है चार में से हमें बताना है तब प्रश्निक्रमांग हमारा पंद्रा है और पंद्रा का आपका जो उत्तर होगा वो क्या होगा तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा प्रश्निक्रमांग पंद्रा का अधिकांस लोग D बता रहे हैं कुछ लोग A बता रहे हैं लेकर आपका जो उत्तर होगा वो होगा D यानि की अजयवेक घटक के अंतरगत आएंगे योगेक लबड इवम अमल पारस्तितिक तंदर के अजयवेक घटक यानि की D नम्मर आपका बिलकुल यहां पर सही होगा अंगला क्वेस्चन देखो ओजोन परत पाई जाती है समताप मंडल में छोब मंडल में मद्य मंडल में या इनमें से कोई नहीं तो प्रश्निक रमांक 16 और 16 का राइट आंसर क्या होगा हमें बतानी है कि जो ओजोन परत है वो पाई जाती है तो कहां पाई जाती है सबी लोग बिलकुल आंसर बताएंगे सही आंसर बताना है सबी को पता भी होने चाहिए क्वेस्चन बिलकुल आसान है सरल है तब आपका राइट जो आंसर होगा कि जो ओजोन परत है वो पाई जाती है समताप मंडल यानि कि ए नम्मर आपका सही होगा ओजोन परत कहां पा जाता है एक question भी आपको बताना है गंगा यमुना का संगम कहा होता है और इसे कहा क्या जाता है इलाहबाद, कोलकाता, रामे सुरम या इनमे से कोई नहीं तो गंगा यमुना का संगम सभी लोग बताएंगे एक कहा पर होता है और इसे क्या कहा जाता है तब आपका right answer जो हो ज जाता है तब अंगला क्वेश्चन है एहमत किसने प्रस्तुत किया है कि सारे असंतोस का स्रोत परिवार है मर्क्स ने मर्टन ने कूले ने या इन मेंसे कोई नहीं तो एहमत किसने प्रस्तुत किया कि सारे असंतोस का जो स्रोत माना जाता है वो परिवार माना जाता है तो आप उत्तर क्या बताएंगे चार बिकल्पों में से एहमत प्रस्तुत कि इस ने किया कि जो असंतोस का सारे असंतोस का स्रोत परिबार माना जाता है तब सभी लोग बिलकुल आंसर सही बताएंगे तब आपका जो राइट आंसर हो जाएगा साथ कि वो होगा मार्क्स है मार्क्स यानि कि जो बिकल्प नमर आपका अ है यानि कि आ है वो आपका सही होगा मार्क्स ने एहमत प्रस्तुत किया कि सारे असंतोस का जो स्रोत है वो परिवार है यानि कि ए नम्मर आपका बिलकुल सही होगा अंगले कोस्चन आपकी स्क्रीन पर है केरल में नायरों के सन्युक्त परिवार को क्या कहते हैं तारवार गोसल इलाम या फिर इनमें से कोई नहीं तो आपका राइट आंसर बताना है प्रश्निक्रमांक 18 का केरल आपको पता होगा है ना केरल में हमेशा मैं बताता हूँ कि य यार अभ्यारन हैं हैना जो सबरी मला मंदर के लिए जाना जाता है और केरल में नायरों के सन्युक्त परिवार को क्या कहा जाता है तब प्रश्निक्रमांक 18 का आपका उत्तर हो जाएगा तारवार यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका ए है वो बिल्कुल सही हो जाएगा ए एकांतिक नाबकिय परिवार की अबधारना किसकी है एकांतिक नाबकिय परिवार की अबधारना बताना है टी पार्संस कोलिन बेल आईपी देशाई या इनमे से कोई नहीं एकांतिक नाबकिय परिवार की जो अबधारना है वो किसकी है तब सभी लोग आंसर बताएंगे प्रस्ने किरमांग 19 का इसमें कुछ सरल प्रस्ने हैं तो कुछ कठिन प्रस्ने भी हैं पूरे के पूरे आंसर आपके सरल नहीं है पूरे प्रस्ने तो आपका उत्तर हो जाएगा T Parsons यानि कि जो बिकल्प नमबर A है वो बिलकुल आपका सही हो जाएगा A नमबर ठीक है एकांतिक नापकिये परिवार की अबधारना जो है T Parsons आपने दी है और A जिन्हों ने बताया है उनका अंसर बिलकुल सही हो जाएगा खेल में सामाजिक आदान परदान की एक रूप की तरह किसने देखा मतलब सामाजिक आदान परदान की रूप में खेल को बताना है खेल को सामाजिक आदान परदान की रूप में किसने देखा है पारसंस ने पार्टेल ने देशाई ने या इनमें से कोई नहीं तो प्रशने क पत्र बताएंगे, आपका आंसर क्या हो जाएगा, खेल को सामाजे कादान प्रदान के रूप में देखा है, तो वो पार्टेल, यानि कि जो आपका बी नम्मर आपका बिलकुल सही होगा, पार्टेल, पार्टेल सही होगा, और आपने देखा होगा ना, खेल की बात आई है, तो किर्केट में एक पटेल थे, पार्थेव पटेल। पार्थेव पटेल थे, तो पटेल से हम पार्टेल याद रख लेंगे पार्टेल, passer ने आदान सामाझ एक आदान प्रतान की रूप में देखा है, अंगला question है पालतू पसु नहीं है तो कौन सा नहीं है बिल्कु सरल कॉस्चन है सभी लोग आंसर बताएंगे 20 बन का रोज आपकी साड़े 6 बजे कक्छा इसी प्रकार से होगी है ना तो पालतु पसी नहीं है तो कौन सा नहीं है बकरी गाय भैस या इन में से कोई नहीं तब आपका आंसर क्या हो जाएगा पालतु पसु कौन सा नहीं है सभी का आंसर बिल्कु सही आएगा क्योंकि प्रस्ने भी बिल्कु सरल है पालतु पसु बताना है सभी लोग देखते हैं रोज और आपका आंसर हो जाएगा कि इन मेंसे कोई नहीं यानि कि जो बिकल्प नमर D बकरी भी पालतू है भेंस भी पालतू है और गाए भी पालतू है तो D नमर आपका बिलकुर राइट अंसर होगा है ना अंगला कोस्चन आपकी स्क्रीन पर है रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है गोडा को उट को गधा को या इन मेंसे कोई नहीं तो रेगिस्तान का जहाज बताना है हमें किसे कहा जाता है प्रशन किरमांक 22 और 22 का बिलकुर सरल सा प्रसन है और सरल सा प्रसन जब आ जाता है तो बिलकुल राइट अंसर सभी लोग बताते हैं और बिलकुल आपका सही है कि उंट यानि कि जो बिकल्प नमर आपका B है वो सही होगा उंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है